क्या आप भी इस टाइप का gadget घर पर बनाना चाहते हो तो video को पूरा ज़रूर देखिएगा।
So hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों इस video में हम बनाने वाले हैं 4in1 gadget. तो video को पूरा जरूर देखेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं थ्री एम एम का MDF Board ले रहा हूँ, आप इसमें मार्किंग देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों मैंने मार्किंग कर दिया है कितना लंबा चौड़ा आपको कट करना है MDF Board का पीस। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो दोस्तों मैंने इस टाइप से हेक्सा ब्लेड से सभी पीसेस को कट कर लिया है और यह बहुत ईजिली कट हो जाता है। तो हमें दोस्तों इन सभी पीसेस को चिपकाकर एक बॉक्स टाइप का बनाना है ताकि हम इसके अंदर कंपोनेंट वगैरह को अच्छे से लगा सकें। तो दोस्तों आपको MDF Board जो है फ़ोटो फ्रेम की करने वाले शॉप पर या फिर हार्डवेयर के शॉप पर भी इजीली मिल जाएगा। तो आप दोस्तों इस टाइप से MDF Board का बॉक्स बन, बॉक्स बना लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों मैंने होल भी कर दिया है ताकि हम यहाँ पर इंडिकेटर लाइट और switch वगैरह अच्छे से लगा सकें। तो दोस्तों चलिए अब इसके amplifier किट की ओर आते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक पुराने bluetooth speaker का सर्किट बोर्ड ले रहा हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पर बी प्लस अभी माइनस दिख रहा होगा, यहाँ पर हमें बैटरी कनेक्ट करना होता है। तो दोस्तों आपके पास तो यह सर्किट नहीं होगा तो आप नीचे में देख सकते हो फोटो PAM 8403 amplifier kit का यहाँ पर यूज़ कर सकते हो और एक Bluetooth receiver का। इसका बाय लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा दोस्तों, आप वहाँ से इसे बाय कर सकते हो अमेज़न के थ्रू। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक पुराने मोबाइल का बैटरी का यूज़ करूँगा इसे पावर देने के लिए, और ये 3.7 Volt का है। तो यहाँ पर मैंने नेगेटिव में सोल्डिंग कर दिया है और मैंने एक एक्स्ट्रा वायर लिया है फ्रेंड्स ताकि मैं इसमें switch जो है कनेक्ट कर सकता हूँ। तो, तो यहाँ पर मैंने पॉजिटिव पर कनेक्ट किया है ये रेड वायर। तो यहाँ पर मैं एक बैंड switch का यूज़ करूँगा दोस्तों, ये आपको इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की शॉप पर पाँच रुपये में इजीली मिल जाएगा। तो इसमें आपको थ्री लेग मिलेगा, उसके सेंटर वाले लेग पर मैंने बैटरी का पॉजिटिव वाला वायर जो है सोल्डिंग कर दिया है और किनारे के वायर पर दोस्तों मैंने Bluetooth किट का जो है सोल्डिंग कर दिया है। तो यहाँ पर हमारा कनेक्शन जो है हो गया है। तो दोस्तों हम इसे Soler panle से चार्ज करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं सिक्स वोल्ट का Soler panle ले रहा हूँ। इसे मैंने दोस्तों साइंस प्रोजेक्ट की शॉप से लिया है। आप चाहो तो किसी पुराने Soler panle से चार्ज होने वाले टॉर्च के अंदर से भी इसे निकाल सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसे जल्दी से ग्लूगन की मदद से चिपका दूंगा। तो फ्रेंड्स हमारे बैटरी को बहुत अच्छे से चार्ज कर देगा यह Soler panle, और इसे जो है हमारा यह gadget जो है और भी अच्छा दिखने लगेगा। दोस्तों हमारा Soler panle से बैटरी चार्ज हो रहा है कि नहीं, इसे पता लगाने के लिए हम एक इंडिकेटर बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं एक LED light ले रहा हूँ और उसके पॉजिटिव वाले लेग पर मैं वन के का रेजिस्टेंस होल्डिंग कर दे रहा हूँ। तो इसे वन के का रेजिस्टेंस है फ्रेंड्स, हमारा जो है एलईडी फ्यूज़ नहीं होगा क्योंकि हमारा Soler panle जो है सिक्स वोल्ट का आउटपुट निकालने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं Soler panle के नेगेटिव वायर को LED light के नेगेटिव पर सोल्डिंग कर दिया है और रेड वायर जो पॉजिटिव है उसे हमें रेजिस्टेंस के रेजिस्टेंस पर हमें सोल्डिंग कर देना है इस टाइप से। तो दोस्तों मैंने इसे होल पर लगा दिया है, देख सकते हो। तो अब दोस्तों इस Soler panle को बैटरी से भी कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं एक एक्स्ट्रा वायर ले रहा हूँ और इस वायर को दोस्तों मैं Soler panle के नेगेटिव वायर वाले वायर पर मैं सोल्डिंग कर दूंगा इस टाइप से। और रेड वायर को फ्रेंड्स हमें रेजिस्टेंस के बीच में लगाना पड़ेगा। इससे पहले फ्रेंड्स हमें इसमें डायोड भी लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं IN4007 का diode ले रहा हूँ और इसमें आपको एक ब्लैक कलर का पार्ट दिख रहा होगा, वो हमारा एनोड वाला यानी प्लस होता है और सिल्वर कलर का होता है वह कैथोड होता है। तो वहाँ पर दोस्तों हमें प्लस वाले भाग को यानी एनोड वाले भाग को रेजिस्टेंस के बीच में सोल्डिंग कर देना है और सिल्वर वाले पार्ट पर फ्रेंड्स हमें इस रेड वायर को सोल्डिंग कर देना है। तो इससे फ्रेंड्स हमारा बैटरी का पावर जो है वापस Soler panle और इंडिकेटर लाइट में वापस नहीं जाएगा। तो इससे हमारा फ्रेंड्स बैटरी का जो है पावर बचेगा और वेस्ट नहीं होगा पावर। अब दोस्तों बैटरी के नेगेटिव पॉजिटिव पर हमें Soler panle का वायर जो है सोल्डिंग कर देना है। यहाँ पर सब येलो कलर का वायर है फ्रेंड्स वो नेगेटिव के लिए है और रेड वायर जो है पॉजिटिव के लिए है। तो यहाँ पर हमें बैटरी के प्लस माइनस पर सोल्डिंग करना है। तो फ्रेंड्स आपको डायोड जो है CFL के सर्किट के अंदर इजीली मिल जाएगा, आप वहाँ से डायोड निकाल सकते हो। तो आप दोस्तों इस टाइप से आप सभी कंपोनेंट वगैरह को बॉक्स के अंदर डाल सकते हो। दोस्तों इस gadget के तीसरे फीचर के लिए मैं यहाँ पास एक LED light का पैनल ले रहा हूँ और इसे मैंने पुराने टॉर्च के अंदर से निकाला है। आप चाहो तो इसे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की शॉप से भी खरीद सकते हो। और इसे लगाने के लिए मैं यहाँ पास दो होल भी कर दिए हैं। तो हमें सिंपली उस होल पर वायर को डालकर इसे ग्लूगन की मदद से चिपका लेना है MDF Board के ऊपर। तो सिंपली आप चिपका दीजिए इस टाइप से दोस्तों। और यहाँ पास मैंने इस LED light के नेगेटिव पॉजिटिव पर दो वायर सोल्डिंग किया है। ग्रीन कलर का वायर है फ्रेंड्स वो हमारा नेगेटिव के लिए है और वाइट कलर का पॉजिटिव है। तो ग्रीन कलर के वायर को फ्रेंड्स हमें सिंपली बैटरी के नेगेटिव वायर पर सोल्डिंग कर देना है इस टाइप से। और वाइट वायर को हमें switch के तीसरे लेग से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो एक ही switch से फ्रेंड्स हमारा ब्लूटूथ और मॉड्यूल जो है वो ऑन होगा और LED light भी ऑन होगा। तो हमें सिंपली इस टाइप से कनेक्ट कर देना है एक ही switch पर LED light के वायर को। तो इस टाइप से देख सकते हो मैंने वायर जो है सोल्डिंग कर दिया है switch पर और हमारा switch जो है बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है और लाइट भी। दोस्तों इस gadget में अब एक प्रॉब्लम है कि हमारा Soler panle सिर्फ सनलाइट के रहते ही बैटरी को चार्ज कर पाएगा। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन है एक माइक्रो USB पोर्ट। और माइक्रो USB पोर्ट जो है फ्रेंड्स आप घर पर भी बना बना सकते हो इस टाइप से, या आप मार्केट से भी खरीद कर ला सकते हो। फाइव रुपीज़ का मिलता है फ्रेंड्स ये। तो इसमें दोस्तों आपको सिंपली दो वायर मिलेगा, नेगेटिव और पॉजिटिव का। तो इस वायर को आपको डायरेक्ट बैटरी के प्लस माइनस पर इस टाइप से सोल्डिंग कर देना है। यह फ्रेंड्स हमारा चौथा फीचर भी बनेगा इस gadget का। तो इसे लगाने का अच्छा तरीका है, आप फ्रेंड्स डायरेक्ट मोबाइल चार्जर के पिन को इस टाइप से लगाकर ग्लूगन से चिपका सकते हो। तो ऐसा करने से फ्रेंड्स हमें इसे चिपकाने में आसानी होती है। और इसी टाइप से दोस्तों मैंने switch को भी अंदर में चिपका दिया है, देख सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मैं टू इंच का एक स्पीकर ले रहा हूँ और इसी डायमीटर का हमें MDF Board पर सर्कल भी बनाना पड़ेगा। तो प्लीज़ Friends video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैं मार्किंग कर ले रहा हूँ दो इंच टू इंच का सर्कल। तो इसे काटने के लिए दोस्तों मैं सिंपली एक स्क्रू ड्राइवर ले रहा हूँ और स्क्रू ड्राइवर को टिप को मैंने थोड़ा सा शार्प कर दिया है। तो हमें फ्रेंड्स इस स्क्रू ड्राइवर को सिंपली इस सर्कल के चारों ओर हथौड़े से ठोक देना है। तो इस प्रकार दोस्तों मैंने MDF Board पर सर्कल कट कर ली है। अब हमें इसके ऊपर इस स्पीकर को भी चिपकाना होगा और चिपकाने के लिए मैं यहाँ पर ग्लू गन का यूज़ करूँगा। आप चाहो तो इंस्टेंट ग्लू का भी यूज़ में ले सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर माइंड में कुछ भी क्वेश्चन होगा तो मुझे कमेंट कर कर बता सकते हो, मैं आपके क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दूँगा। यहाँ पर दोस्तों इस ब्लूटूथ किट में दो स्पॉट दिख रहा होगा। यहाँ पर हमें इन आउटपुट के लिए स्पीकर का वायर सोल्डिंग करना है। तो दोस्तों आपके पास तो यह किट नहीं होगा तो आप अमेजोन से PAM 8403 ऑडियो amplifier किट और एक Bluetooth receiver का भी यहाँ पर यूज़ ले सकते हो। इसका बाय लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से भी खरीद सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों सिंपली इस वायर को स्पीकर के नेगेटिव पॉजिटिव पर सोल्डिंग कर देना है, इस टाइप से देख सकते हो। प्लीज़ दोस्तों video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। अब दोस्तों हम इसे MDF Board के ऊपर फेविकोल लगा रहे हैं ताकि हम इसे इस टाइप से चिपका सकें। चिपकाने के बाद दोस्तों हमें इसके किनारे को स्मूथ कर लेना है सैंड पेपर से, जिसे रेतमाल भी कहते हैं दोस्तों। तो इस टाइप से मैंने सैंड पेपर से इसे स्मूथ कर दिया और दिखने में भी यह बहुत अच्छा दिख भी रहा है। अब दोस्तों इसका कनेक्शन डायग्राम आप देख सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट लेकर घर पर इजीली इसका कनेक्शन कर सकते हो। बहुत इजी है फ्रेंड कनेक्शन करना। तो यहाँ पर दोस्तों इस टाइप से हमारा यह gadget दिखाई दे रहा है और इसका फिनिशिंग जो है फ्रेंड्स बहुत अच्छा है। दोस्तों मैंने इसमें थोड़ा डेकोरेशन भी किया है ताकि हमारा gadget जो है और भी अच्छा दिखाई दे। तो यहाँ पर दोस्तों Soler panle से भी चार्ज होगा और यहाँ आप इस टाइप के चार्जर से भी इसे चार्ज कर सकते हो। तो सिंपली आपको दोस्तों इस माइक्रो एसबी पोर्ट में चार्जर के पिन को डाल देना है और चार्जिंग करने के लिए छोड़ देना है। चलिए फ्रेंड्स अब इसके फीचर के बारे में जान लेते हैं। इसका पहला फीचर है फ्रेंड्स, इसे आप Soler panle से भी चार्ज कर सकते हो यानी सनलाइट से। तो यहाँ पर दोस्तों सनलाइट से चार्जिंग होने पर हमारा इंडिकेटर लाइट जो है रेड कलर का इस टाइप से जलने लगता है और हमारा बैटरी फुल्ली चार्ज भी हो जाता है इस Soler panle से। इसका दूसरा फीचर है दोस्तों, हम इससे 3.7 Volt आउटपुट भी ले सकते हैं किसी भी LED light वगैरह को जलाने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस टाइप से चार्जर का केबल ले लेना है और इसको माइक्रो एसबी पोर्ट पर इस टाइप से डालकर आप इसे मोटर वगैरह बड़ी आसानी से चला सकते हो। देख सकते हो बहुत अच्छे से और हाई पावर का है तो फ्रेंड्स इससे बहुत अच्छे से हमारा मोटर जो है चल रहा है। तो आप इस टाइप से इसका यूज़ कर सकते हो। इसका थर्ड फीचर है दोस्तों, आप इसे emergency Light की तरह भी यूज़ में ले सकते हो और इसका बैटरी जो है फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा है, देख सकते हो। तो इस प्रकार दोस्तों आप नाइट में इसका यूज़ कर सकते हो क्योंकि इसका ब्राइटनेस जो है बहुत ज़्यादा है। इसका चौथा फीचर है दोस्तों, हम इसे Bluetooth speaker की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों switch को नीचे की ओर प्रेस करना है, उसके बाद हमारा Bluetooth speaker जो है ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको सिंपली किसी भी डिवाइस से इसे पेयर कर कर आप इसे सॉन्ग प्ले कर सकते हो। तो फ्रेंड्स video अच्छी लग रही है तो video को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। तो, तो चलिए फ्रेंड्स अब इसका sound quality आप सुन लीजिए। I hope friends यह video आपको अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर से प्रेस कीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए।